अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि वाईटी पे ना बहुत सारी बातें चल रही है और ये है जो पिटारा है ना, ये यही करती है। अगर आप लोगों ने पिछली बार का मैं आप लोगों को याद दिलाऊं, जब ये बारह दिन के लिए गई हुई थी तो ये वाईटी पे नहीं थी, लेकिन इसके थ्रू उसके थ्रू उसके थ्रू वो हमेशा कोई ना कोई बात वाईटी पे छुड़वा देती थी, भिजवा देती थी, ताकि वो है ना कंट्रोवर्सी में बनी रहे। क्योंकि पता है कि उसके ऊपर बात नहीं होगी ना तो उसका चैनल डाउन चला जाएगा, भले वो video डाले ना डाले, लेकिन हाँ वो अपने आप को वाईटी पे रखना चाहती है ताकि उसकी बातें होती रहे। जैसे कि पिछली बार आप लोगों को याद होगा कि ये वाईटी पे नहीं थी और ये वाली बात आई थी कि गोंचू ने इसको मारा है, गोंचू ने इसके बाल काटे हैं। फिर ये बात दो दिन चली, उसके बाद में फिर ये बात आई कि गोंचू ने एजाज को फ़ोन करके बुलाया और फिर एजाज ने आके पिटारा को मारा, उसके बाल काटा। ये सारी बातें आप लोगों को अगर याद होगी। और भी बहुत सारी बातें हुई थी, जैसे कि ये सऊदी चली गई है तो किसी ने बोला कि सलमा पाकिस्तान आ गई है। आप लोगों को ये सारी बातें याद होंगी और भी बहुत सारी बातें हुई थी। तो आप लोगों को इसकी ये वाली हरकतें भी अच्छे से याद होंगी कि ये औरत है ना वाईटी पे अपना नाम बिल्कुल भी नहीं हटाना चाहती है कि चल तू दो दिन के लिए video नहीं डाल रही है ना, तूने आके कम्युनिटी लगा दी, इसके ऊपर लोगों ने video बना दी है, बाद में वो सब ठंडा हो गया, लोग कहीं और भी मूव कर जाए, किसी और के ऊपर रिएक्शन दे दे, लेकिन ना ये बंदी कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसा करते रहती है या किसी ना किसी को भेजती है कि जाओ ये बात छोड़ के आओ, वो बात छोड़ के आओ। जैसे कि इसने फिर से एक कम्युनिटी लगा दी जिसके अंदर ये बोल रही है शुक्र है अल्लाह का, मेरा बेटा अब ठीक है, आप सबकी दुआएं हैं, ये वो। और उसके बाद में इसके कम्युनिटी लगने से पहले या बाद में, हाँ पहले ही लाइवें लग चुकी थी, उसके अंदर बहुत सारी बातें हुई। और फिर और भी मतलब बहुत सारा कुछ ये जो भी चल रहा है जिसके वजह से पिटारा की बातें वाईटी से नहीं ख़त्म होती। और ये सब करवाने वाली खुद पिटारा है, क्योंकि वो चाहती है कि वो हो ना हो लेकिन उसकी बातें वाईटी पे होनी चाहिए और जिसके अंदर वो सक्सेसफुल भी हो जाती है, आप लोगों को तो पता ही है। अच्छा अब बात कर लेते हैं कि Mustafa का operation हुआ तो इसके अंदर कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है, वो भी बातें मैं आप लोगों को बता देती हूँ। सबसे पहले बात करते हैं अम्मा की कि इतने दिन से अम्मा video बना रही है, अम्मा ने किसी का जिक्र नहीं की, मतलब रह रह के दो चार दिन आठ दिन दस दिन एक आध वीक में आ, इनकी video आती है, इनके हस्बैंड की, अम्मा जी के, बिल्लो आंटी के हस्बैंड की video आती है जिसके अंदर वो आ, सलाम दुआ करती हुई नज़र आती है। लेकिन बहुत टाइम हो गया कि इसने पिटारा के ऊपर मस्का पालिश नहीं की, चाटी नहीं उसको। लेकिन हाँ अभी ये जो लास्ट video आई है उसके अंदर उसने चाटी है और वो Mustafa की पढ़ाई को लेके उसको दुआ कर रही थी और बोल रही थी कि मेरी बेटी टूर पे जा रही है तो वो सही सलामत जाके वापस आ जाए, इस तरह की दुआ कर रही थी, जिससे सभी ने अंदाज़ा लगाया कि पिटारा टूर पे जा चुकी है, जिसकी वजह से अम्मा दुआ कर रही थी। और Mustafa इतना बीमार है तो पिटारा ने जो कि टाइटल थंबनेल, अ, जो टाइटल थंबनेल नहीं सॉरी, अ, कम्युनिटी लगाई, उसके लिए अम्मा ने बात नहीं करके उसके एग्ज़ाम के लिए बात करी, अम्मा ने दुआ दी। तो देखो इसकी ये वाली बातें ना मैं क्लियर कर देती हूँ कि उसने साफ उसकी बीमारी के लिए क्यों नहीं दुआ की होगी, क्योंकि पता है कि जो भी हुआ है ना वो चीज़ को ढाकना है, ठीक है। सभी बैठ के दुआएं करने लगेंगे तो सभी को शक हो जाएगा कि जो बातें हमने बताई है, जो बातें मैंने बताई हूँ ना वो बातें सच्ची है। और फिर इसके ऊपर, अ, पिटारा की बहुत धुलाई होंगी, जो कि बच्चों के नाम से, अ, सिंपैथी लेती है, बच्चा कार्ड खेलती है, तो लोग इसकी बहुत धुलाई करेंगे कि तूने बच्चों के साथ में ये कर दी। तो इसके लिए उसने बातों को घुमाते हुए Mustafa को पढ़ाई के नाम पे दुआ दे दी। दुआ तो देनी ही थी पिटारा को दिखाने के लिए कि मैं Mustafa के लिए दुआ कर रही हूँ, आयत के लिए, तैयबा के लिए या किसी और बच्चे के लिए, किसी के लिए दुआ नहीं की गई, Mustafa के लिए की गई, बातों को घुमा के। तो यहाँ पे आप लोगों को समझ आ गया होगा कि Mustafa बहुत ज़्यादा, अ, कोई बड़ा कांड किया है जिसकी वजह से अम्मा को मजबूरी में दुआ देने आना पड़ा। और फिर बाद में, अ, सिर्फ Mustafa को दुआ दे के हट जाती तो भी लोगों को शक हो जाता कि ऐसा क्या हो गया है भाई जो अम्मा Mustafa के लिए दुआ कर रही है। तो फिर उसके अंदर उसने वो बात को मिक्स कर दी कि मेरी बेटी घूमने जा रही है तो वो सही सलामत जाके आ जाए, फिर मैं सभी बच्चों के लिए दुआ कर रही हूँ, सभी का अच्छा हो। समझ रहे हो अम्मा की बातें। पिटारा को दिखाना भी तो था ना, क्योंकि लोग इस चीज़ में विश्वास नहीं रखते हैं कि आपने फ़ोन करके, अ, बधाई दे दी या आपने फ़ोन करके दुआ दे दी ना। उन लोग विश्वास रखते हैं कि आपने video में दी के नहीं दी दुआ, आपने video में बधाई दी के नहीं, आपने video में क्या बोला, वो चीज़ में ये लोग बिलीव करते हैं। इसके लिए video बनाना अम्मा का बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, ताकि पिटारा को लगे कि हाँ मेरी अम्मा ने ना मेरे लिए कुछ बोली है। तो ये हो गई अम्मा की बातें। दूसरी बात के अब वाईटी पे ये बातें हो रही है, ये, अ, बातें फैलाई जा रही है कि Mustafa का operation हुआ है, अपेंडिक्स का operation हुआ है, ये बातें वाईटी पे लोग कर रहे हैं, इसके ही वो सपोर्टर कर रहे हैं जिनसे छुप छुप के बातें होती है इन लोगों की। और ये जताया जाता है कि हमने तो सबको डिसऑन कर दिए है, लेकिन हाँ छुप छुप के बातें ज़रूर होती है। इसके ऊपर भी पूरी विस्तार में अगर हम बात करें तो आप लोग खुद सोचो, अपेंडिक्स का operation मीन्स के ऐसा तो है नहीं कि अचानक से ही दर्द हुआ, अचानक से ही operation करवाया गया। वो दर्द तो कभी ना कभी तो ये video में बताती कि हाँ उसको ये दर्द हो रहा है, आज उसकी तबीयत ठीक नहीं है, इस तरह का उसको आए दिन दर्द रहता है, है ना। इंसान को दर्द तो रहता है ना, operation डायरेक्ट तो नहीं होता है।
कोई ऐसी तो बीमारी थी नहीं कि अचानक से अ, अटैक आया है और अचानक से operation करवाना पड़ा, वो अलग मैटर होता है। और ये जो operation बता रही है इसके अंदर ये कभी तो मेंशन करती कि हाँ उसको अपेंडिक्स की जगह पे दर्द हो रहा है। अचानक से ये बात लाना कि अपेंडिक्स का उसका operation हुआ, ये बात झूठ है। अब आप लोग इस चीज़ को अ, अगर ध्यान दोगे, जिस तरह से पिटारा व्यूज़ की बुकी है, कंटेंट बनाती है, हर एक चीज़ का वो औरत कंटेंट बनाती है, चाहे बच्चा बीमार हो तो भी कंटेंट बनाती है, बच्चा गुम हो गया हो तो भी कंटेंट बनाती है। कोई आदमी आके अगर उसके बच्चे के ऊपर दावा करता है कि वो बच्चा मेरा है, उस चीज़ का भी वो कंटेंट बनाती है। तो वो औरत ने अगर नॉर्मल सा अगर उसका अपेंडिक्स की प्रॉब्लम थी और उसका operation हुआ है या उस वजह से वो एडमिट हुआ है, तो ये क्यों छुपाएंगी, ये उस चीज़ का तो कंटेंट बनाएंगी ना। अब ये कोई ना बोले कि भाई माँ है तो दिल नहीं हुआ होगा। अरे भाई इसकी माँ गिरी तो मैंने video में बता चुकी हूँ कि ये कितनी अच्छी माँ है। तो अगर अ, ये वाली बातें अगर कोई करता है ना तो मुझे तो फिर हंसी आएंगी कि ये सब फिजूल बातें। आप लोग ये देखो कि जब उसका जिगर इतना है कि वो बच्चे को हॉस्पिटल के बेड पे पिक्चर ले रही है, अब वो मंजर आप लोग साइड में खड़े हो और देखो कैसा लग रहा है कि एक माँ अपने बच्चे को बेड पे लिटा के वहाँ पे पिक्चर क्लिक कर रही है, फिर उसको सोशल मीडिया पे तू पोस्ट कर रही है, तेरा दिल नहीं कांपा पिक्चर लेने के लिए? तो माँ ऐसी नहीं होती है। जब वो अपने बच्चे को इस तरह से कैश करवा सकती है ना, तो वो कंटेंट भी ज़रूर बनाएंगी। अब यहाँ पे पिटारा को खूब पड़ेंगी गालियाँ, जब पता चलेगा लोगों को कि इसका बच्चा कोई नशे वशे में पड़ गया है या उसने अपने आप को नुकसान पहुंचाने की कोशिश किया है, जैसे पिटारा हरकतें करती है वो सारी हरकतें उसने किया है, तो ये बातों के वजह से ना लोग इसको खूब धोएंगे, लोग इसकी सपोर्ट छोड़ देंगे, क्योंकि लोगों को दिखता है कि ये बच्चों को किसी के भी घर पे भेज देती है, किसी के साथ में शॉपिंग पे भेज देती है, घर में बच्चों को अकेला छोड़ छोड़ के ये दुबई तलक के चली जाती है। तो क्या लोग नहीं बोलेंगे कि तेरे बच्चे ने इतनी, अ, ये, अ, उठा लिया, अ, मतलब इतना बड़ा कदम उठा लिया, तो तू कहाँ पे थी, तू क्या कर रही थी, तेरा बच्चा इतना बिगड़ गया, तूने ध्यान नहीं दी। तो अगर ये बातें जो सच्चाई है अगर वो सामने आएंगी ना तो उल्टा इसकी ही धुलाई होएंगी, क्योंकि यहाँ पे तो ये किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा सकती ना कि मेरे रिश्तेदारों ने ये करवा दिए Mustafa से, या मेरी बहन ने करवा दी, या मेरे जीजा ने करवा दिए, या मेरी सौतन ने कर दी। ऐसे तो कोई नहीं बोलेगा, बोलेंगे तो लोग इसी को बोलेंगे। इसके लिए ही अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही है और ये झूठी झूठी बातें है ना ये वाईटी पे लेकर आ रही है। अब इतना बड़ा अगर कांड हुआ है तो उसके ऊपर पर्दा डालने के लिए ये छोटा मोटा कुछ तो बताएंगी ना। अब बुखार तो इसको भी थी दो दिन तलक के, लोग पूछेंगे नहीं कि तेरे को भी तो बुखार थी, तू क्यों नहीं एडमिट हो गई। ये अचानक से इसको ना बुखार ना कुछ ना कुछ था, तो ये डायरेक्ट कैसे एडमिट हो गया? तो लोग सवाल इसकी ममता के ऊपर उठाएंगे कि तू कितनी ममता से भरी हुई औरत है।
तो ये उस गंद को, उस बड़े कांड को ना छुपाने के लिए, उसको कवर करने के लिए ये अपेंडिक्स का operation बता रही है वाईटी पे, जो कि इसके छुप सपोर्टर है ना, उनके थ्रू ये भेज रही है ये सारी बातें। बाकी मैं आप लोगों को एक बात और क्लियर कर दूं, मैंने अपनी लाइव में भी अलग ये बात क्लियर की थी, आ, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो लाइव शायद पूरी पूरी नहीं देखते हैं, तो उन लोगों के लिए मैं ये बात भी क्लियर कर दूं कि आ, ये जो Mustafa है ना, ये कल या परसों में एडमिट नहीं हुआ है। जिस दिन इसने कम्युनिटी लगाई है ना, वो दिन एडमिट नहीं हुआ है। वो दो video आई है, एक वीज़ा आ गया हमारा और एक हस्बैंड, हस्बैंड को छोड़ूंगी नहीं। ये जो दो video थी ना, ये एक ही दिन में बनी गई है। वो दो video एक ही दिन में बनाई गई थी। उसके बाद में जो दो video आई थी, जो हस्बैंड यस यस कर रहा है और फिर ये कौसर का बेबी नहीं संभालेंगी कौसर, ये दो video के बाद में इसने है ना डायरेक्ट वो वाली video बनाई थी कि एक दिन की मलिका, ये वाली इसने video बनाई थी। और यही video के दौरान है ना Mustafa के साथ में जो कुछ भी हुआ है आप लोग समझ सकते हो, मैं बार बार रिपीट नहीं करना चाहती हूँ यार, बच्चे की बात आ जाती है, अच्छा नहीं लगता है, लेकिन इसने खुद नहीं अपने बच्चे को कंटेंट बनाई है तो हमें बात करने पे मजबूर होना पड़ा है, वरना हम बात नहीं करना चाहते हैं। तो ये जो मलिका वाली video बनाई है ना, वही दिन इसका बेटा एडमिट हुआ है और फिर इसने वो video है ना वो दिन पोस्ट नहीं की। इसने क्या करी, आ, वो video जिस दिन बनी है उसके अगले दिन फिर इसने है ना रिएक्शन वाला video बना दी और वो video डाल दी। क्यों? क्योंकि Mustafa हॉस्पिटल में था और ये बात इसको छुपानी थी। आप लोगों को मैंने क्या बताई थी कि जब भी कोई कांड छुपाना होता है ना तो ये रिएक्शन video बना देती है, पीछे कुछ ना कुछ हुआ रहता है तो ये रिएक्शन video बना देती है और बोलती है मैंने ब्लॉगिंग नहीं की। ये ब्लॉगिंग कैसे करती? और इसने वो टाइम पे ये बोली भी थी, आप लोगों को अगर याद होगा, कि मेरी वो video रेडी है, बस मुझे एडिट करके डालना है। तो वो video उसने एक दिन पहले ही बना के रखी थी, क्योंकि बीच में इसको एक दिन का गैप मिला था। दो video जो एक साथ बनी है ना, इसने डाली है दूसरे दिन, लेकिन वो video एक ही दिन की बनी हुई थी, मीन्स के बीच में इसको एक दिन का गैप मिला था जिस दिन इसने ब्लॉगिंग नहीं की है। तो इसके बेटे को एडमिट होके दो दिन नहीं हुए, चार दिन हो गए। ये मलिका वाली video बनी, उसके अगले दिन फिर इसने रिएक्शन वाली video बना दी। मलिका वाली video वाले दिन ही इसका बेटा एडमिट हुआ है और अगले दिन जो इसने रिएक्शन वाली video दी है, वो video वाले, वो वाली video के टाइम पे भी इसका बेटा हॉस्पिटल में था और इसको शर्म नहीं आई कि बेटा एडमिट हुआ था और ये इस तरह की video फिर वो रिएक्शन वाली video के अगले दिन ये पोस्ट भी की। बताओ इसको शर्म आई? इसको याद नहीं था कि मेरा बेटा एडमिट है। अभी लोग जो इसको सिंपैथी दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि इसका बेटा एडमिट है, इसके लिए ये video नहीं बना रही है, तो इसको शर्म आनी चाहिए थी फिर video पोस्ट करते हुए। क्यों video पोस्ट की थी इसने? और वो दिन छुपाने के लिए कि Mustafa एडमिट है ये ना पता चले, तो लोगों को इसने बता दी कि मैं टेंशन में हूँ, तो इसके लिए मैंने रिएक्शन वीडियो बना दी, मैंने कोई ब्लॉगिंग नहीं की आज। ब्लॉगिंग क्यों नहीं की सोचो, वो दिन इसका बेटा हॉस्पिटल में था, रिएक्शन वीडियो बनाने के लिए भी इसको शर्म नहीं आई। और फिर अगले दिन रिएक्शन वीडियो के अगले दिन फिर इसने मलिका वाली वीडियो पोस्ट कर दी, तो कहाँ से ये अच्छी माँ है। और फिर उसके मलिका वाले वीडियो के अगले दिन फिर इसने ये जता दी कि मेरा बेटा एडमिट है, इसने कम्युनिटी लगा दी और बोल दी कि मैं आ, मुस्तफ़ा ठीक हो जाएगा ना तब मैं वीडियो डालूंगी, तब मैं ब्लॉगिंग शुरू करूँगी। हालांकि वीडियो तो ये बेटा एडमिट था तभी ही पोस्ट किए जा रही थी, तभी ही उसी दौरान इसने रिएक्शन वीडियो भी बनाई। तो कहाँ से आप लोग बोल सकते हो भाई कि इसके दिल में ममता है, ये माँ है, तो ये व्लॉगिंग नहीं कर रही है। व्लॉगिंग ये इसलिए नहीं कर रही है ताकि वो कांड ना सामने आ जाए। ये क्या दिखाएंगी ऑडियंस को, क्या बोलेंगी कि क्यों एडमिट था, क्या किया था, क्या हुआ उसके साथ, समझ रहे हो। ये सारी इसकी कहानी है, ये है सारी सच्चाई। ये बहुत बड़ी झूठी और मक्कार औरत है भाई। और इस तरह से एक दिन में दो वीडियो बनाना पहले से प्री प्लान नहीं रहता, नहीं था इसका कि हाँ मुस्तफ़ा ये करने वाला है तो मैं बीच में गैप ले लूँ। नहीं, ये आए दिन वैसा करती है। आप लोगों को कभी कभी लगता होगा कि ये चार चार दिन कपड़े नहीं चेंज करती है, लेकिन नहीं, वो दो दिन कपड़े पहने रहती है ना, उसी में ये चार वीडियो बना लेती है और फिर छुट्टी करती है। पता नहीं कहाँ जाती है, या इसके घर पे कोई आता है, या ये जो भी करती है ना छुपाने के लिए वीडियो डालती है। हमें ऐसा लगता है रोज़ व्लॉगिंग कर रही है, लेकिन ये रोज़ व्लॉगिंग नहीं करती है, उसके बीच बीच में ये गायब हो जाती है अपने कांड छुपाने के लिए। बाकी आ, कुछ लोग ये भी बोल रहे थे कि Babar वहीं पे था, तो आप लोगों को पता ही है कि लोग जब ये इतना बड़ा जेड वाला कांड छुपाने के लिए इन लोगों ने इतने गेम खेले थे, कौन सी वीडियो कब डाल रहे हैं, कौन सी वीडियो कब डाल रहे हैं, ये सारा कुछ अगर इन लोगों ने किए थे, तो अगर अभी उसने साथ दे दिया, जाहिर सी बात है अगर ऐसा कुछ कांड हुआ रहेगा तो साथ तो वो देगा ना, बताएगा ना कि हाँ भाई मेरी और उसकी वीडियो साथ साथ में चल रही है। बाकी ये सच्चाई तो सभी को पता है कि वो रोकती है कि ये दिन वीडियो मत डालो, मेरे बाद डालना, मुझे व्यूज़ आने दो, ये होने दो, वो होने दो, और उन लोग उसके बोलने पे चलते भी हैं। तो ये चीज़ को लेके तो आ, मैं Babar के ऊपर विश्वास नहीं कर सकती कि हाँ Babar ने सही वीडियो डाला है और कोई बात नहीं छुपाया है। भाई वो भी इसका सपोर्ट करेगा, क्यों नहीं करेगा। उसको घर में आने की इजाज़त ऐसे ही तो नहीं मिली है ना, वो भरोसेमंद बंदा है, इसके कहने पे चलता है, तो वो हिसाब से उसको घर में आने की सपोर्ट मिली है, घर में आने के लिए उसको अलाउ किया गया है। तो ये सारी बातें हो गई क्लियर, समझ आ गया कि ये बंदी ने कैसा गेम खेली है और कैसे अपने ही बच्चे को यूज़ की है और कंटेंट बनाई है और लोगों के मुंह में अपने ही बच्चे को दिए और किस तरह से अपने बच्चों को ये इग्नोर करके अपनी अय्याशियों में लगी रहती है। तो ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी आप लोगों को। बाकी हाँ, एक तीर से।
बहुत सारे निशाने करना ये औरत की पुरानी आदत है। तो ये चीज़ से ना इसको जो इसकी सिस्टर इससे नाराज़ हुई पड़ी है ना, उसको मनाने में भी मदद मिलेंगी, सिंपैथी लेने में भी मदद मिलेंगी। कि एक चीज़ आप लोगों को और याद दिला दूँ, आप लोगों को मैंने बताई थी, ये जो इसकी सिस्टर बनी हुई थी वो इससे नाराज़ होके इसको ब्लॉक की थी और इसने अपने मतलब इसने कोई रिश्ता रखने से मना कर दिया इस बंदी को। और उसके बाद में फिर इसने जो भी video बनाई थी बेवकूफ़ बनाने के लिए, मैंने आप लोगों को ये बातें बताई थी। अब ये बात है ना एकदम कंफर्म हो चुकी है कि इसके और इसकी सिस्टर के बीच में झगड़ा हुआ है। इसकी सिस्टर ने इसको ब्लॉक कर दी है और इसके अंदर डंडा डालने की अच्छी खासी कोशिश भी हो रही है, जिसके वजह से ना ये डरी पड़ी है। तो ये बात वाईटी पे इसके सपोर्टरों ने, अब नाम लेने की मुझे ज़रूरत नहीं है, आप लोग समझ जाओ कि कौन है, जो सपोर्ट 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 के नाम पे झंडा लहराते फिरती है, लेकिन बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती है, बल्कि धोते रहती है आए दिन इसको। तो उसके मुंह से ये निकल गया कि लोग जल रहे हैं, लोगों को टेंशन हो गया है कि कहीं इसकी और पिटारा की, मतलब जो सिस्टर है उसकी और पिटारा की कहीं सुलह तो नहीं हो गई। पहले तो ये लोग बोल रहे थे कुछ नहीं हुआ है, तो ये सुलह वाली बात कहाँ से आ गई? कुछ हुआ होगा तभी तो सुलह से डर रहे हैं ना ये लोग। जब झगड़ा होगा, जब मनमुटाव होगा तभी तो सुलह होगी ना, वही तो सुलह वाली बात नहीं आई। तो ये बात भी कंफर्म हो गई है कि इसकी और इसके सिस्टर के बीच में जम के झगड़ा हुआ है। और ये बातें आप लोगों को बहुत जल्दी, अभी क्या है पता है, ये बंदी है ना इसके बहुत काम की है, बहुत सारे राज भी है इसके पास में, सारी चीज़ें इसके पास में है। तो और ऊपर से वो इदारे वाली है, तो ये उसको गंदा करके भगाने की पीछे से तो खूब कोशिश की, लेकिन सामने से खुद आके सिंपैथी लेके गंदा कर नहीं सकती है, क्योंकि पता है केस वेस हो जाएंगे इसके ऊपर। तो अब ये गले की हड्डी तो बनी चुकी है, ना उगली जाए ना निगली जाए। तो ये सुलह वाली बात भी हो गई क्लियर। बाकी रही बात के ये बातें भी हो रही है, जिस तरह से इसकी अम्मी ने बैठ के दुआएं दी है, तो सबको ये शक हो रहा है कि ये घूमने के लिए निकल चुकी है। तो जहाँ तक के मुझे आइडिया है ना, तो ये नहीं गई है, क्योंकि ये जाना तो चाहती थी, लेकिन लोगों ने जब इसको धोए है ना कि तू कुर्बानी का और बकरीद का ये अपना त्यौहार छोड़ के तू मतलब आउट ऑफ कंट्री जाके तू अपनी अय्याशियाँ करना चाहती है, तो वहाँ पे भी इसको शर्म आई है और ये इस चीज़ को दिखाना चाहती है कि हाँ हम त्यौहार मना रहे हैं, हम बड़ी ईद यहीं पे मना रहे हैं, और ये दिखाने के लिए ये नहीं जाएंगी। बाकी आप लोग खुद सोचो ना कि मतलब कि लोग इसको किस तरह से धोएंगे। खाली शक हुआ है सबको, तो लोग कितना धो रहे हैं कि तेरा बेटा एडमिट था और तू निकल के घूमने के लिए चली गई। और इस चीज़ का इसको कंटेंट भी तो बनाना है ना कि हमने इस तरह से तैयारी किए, इस तरह से हम एयरपोर्ट पहुँचे, इस तरह से हमने फ़्लाइट में टाइम स्पेंड किए, इस तरह से फिर हम उतरे, इस तरह से हम होटल गए। वो सब चीज़ का कंटेंट बनाना है भाई, खाली घूमने नहीं जाना है उसको, उससे उसको डॉलर भी छापने हैं, डॉलर भी कमाने हैं। तो वो चीज़ वो क्यों छुपाएंगी?
ऐसा तो है नहीं ना कि चुपके से घूमने जा रही है या किसी से मिलना है तो चुपके से मिलना है और वाईटी पे नहीं बताना है, तो वैसा तो कुछ नहीं है। इसको कंटेंट बनाना है वो चीज़ का, तो क्यों छुपाएंगी ये? तो फिर खुल्लम खुल्ला, ये तो कोई बात ही नहीं है ना कि Mustafa के एडमिट होने का बहाना करके ये घूमने चली गई। अरे भाई लोग सवाल तो करेंगे ना कि तू बकरीद मनाई नहीं और तू घूमने चली गई, तो क्या जवाब देंगी ये कि मैं क्यों छुप के घूमने चले गई? तो मुझे नहीं लगता है कि ये इस तरह की बेवकूफ़ी करेंगी, क्योंकि इसके अंदर बहुत दिमाग है ना। देखो लोगों को, कितने लोगों को अपने पीछे लगा के रखी है, ख़ानदान वालों को डरा के रखी है, तो दिमाग तो इसके पास में बहुत है। क्या आप लोगों को लगता है कि ये ऐसे चुपके से घूमने चली जाएंगी और इस चीज़ का ये डॉलर नहीं छापेंगी, कंटेंट नहीं बनाएंगी? तो मैं नहीं मानती हूँ कि ये घूमने चली गई है। अगर के गई, गई रहती ना तो अभी तक के प्रूफ तो लग ही चुके होते, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लीक हो चुका होता। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, मुझे नहीं लगता। बाकी जो भी है वाईटी पे आ जाएगा। मैं तो सिर्फ अपना अंदाज़ा लगा रही हूँ, पॉइंट बोलते हैं ना वो कड़ी से कड़ी मिलाना, तो वो मिलाते हुए मैं आप लोगों को बता रही हूँ। बाकी आप लोगों की क्या राय है आप लोग भी मुझे बताना, अपने कमेंट में ज़रूर लिखना। और video को यहीं पे एंड करती हूँ। video कैसी लगी ये भी कमेंट में ज़रूर बताना, और video पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में। अल्लाह हाफिज़।